Assalamu alaikum. Good morning, nursery class. How are you all? I hope all the students will be fine. I am your class teacher. Now open your English book at page number 10. Today our topic is A. Dear students, English के बुक रीडिंग पेज नंबर 10 पे जैसा कि हम अल्फ़ाबेट ए की पहचान कर चुके हैं, यानी कि रिकॉग्नाइज दी ए। अब हम बेटा ए की अगेन साउंड भी पढ़ते हैं और साथ साउंड ऑफ ए भी याद करते हैं। बच्चों, आपको पता है साउंड ऑफ ए कौन सी है? What is the sound of A? A sound is A. A. What is the sound of A? A sound is A. तो इस तरह बच्चों हम इंग्लिश की साउंड ऑफ ए से जो है वो बुक रीडिंग स्टार्ट करते हैं। A apple, A apple, A arrow, A arrow, A ant, A ant. इस तरह बच्चों आपने इंग्लिश की book reading page number 10 पे जो है वो अच्छी तरह साउंड ऑफ ए से याद करनी है और साउंड ऑफ ए को भी अच्छी तरह याद करना है। नेक्स्ट पेज नंबर 12 पे हमें बच्चों अल्फ़ाबेट बी जो है वो दिया गया है। जैसा कि हम बच्चों अल्फ़ाबेट बी की भी पहचान ऑलरेडी कर चुके हैं और साउंड ऑफ बी भी जो है वो याद कर चुके हैं। बच्चों आपको पता है बी की साउंड क्या है? What is the sound of B? B sound is B, B. What is the sound of B? B sound is B. तो इस तरह बच्चों हम साउंड ऑफ बी से जो है वो इंग्लिश की बुक रीडिंग स्टार्ट करते हैं। B basket, B basket. Next B bird, B bird. Next है बच्चों ब बैग, ब बैग। इस तरह बच्चों आपने साउंड ऑफ बी से इंग्लिश की बुक रीडिंग पेज नंबर 12 को अच्छी तरह याद करना है और साउंड ऑफ बी जो है वो भी आपने याद करनी है। नेक्स्ट पेज नंबर 14 पे हमें अल्फ़ाबेट सी दिया गया है। जैसा कि बच्चों हम सी की अल्फ़ाबेट सी की भी पहचान कर चुके हैं आज हम अगेन जो है वो अल्फ़ाबेट सी की अगेन पहचान करते हैं और साउंड ऑफ सी को भी पढ़ते हैं। Dear students, what is the sound of C? C sound is ख, ख। What is the sound of C? C sound is ख। इस तरह बच्चों हम जो है वो साउंड ऑफ सी से इंग्लिश की बुक रीडिंग स्टार्ट करते हैं। ख कैट, ख कैट, ख कैट। नेक्स्ट ख कार, ख कार। नेक्स्ट ख कप, ख कप। इस तरह बच्चों आपने पेज नंबर 14 पे अल्फ़ाबेट सी की जो है वो साउंड भी अच्छी तरह याद करनी है और साउंड ऑफ सी से पेज नंबर 14 की जो है वो बुक रीडिंग भी आपने याद करनी है। Dear students, next C after D, C after D. तो बच्चों हमें पेज नंबर 16 पे जो है वो डी अल्फ़ाबेट दिया गया है। जैसा कि हम अल्फ़ाबेट डी की भी जो है ऑलरेडी पहचान कर चुके हैं और डी की लाइंस नेम्स भी पढ़ चुके हैं। आज अगेन बच्चों हम अल्फ़ाबेट बी की साउंड भी याद करेंगे और बुक रीडिंग भी पढ़ेंगे। What is the sound of D? D sound is D, D. What is the sound of D? D sound is D. इस तरह बच्चों हम साउंड ऑफ डी से जो है वो पेज की बुक रीडिंग स्टार्ट करते हैं। D duck, D duck. Next D door, D door. Next D dolphin, D dolphin. इस तरह बच्चों आपने जो है वो डी की साउंड भी याद करनी है और बुक रीडिंग भी अच्छी तरह याद करनी है। डियर स्टूडेंट्स, आई होप बच्चों आपको जो लास्ट वीक में इंग्लिश की बुक रीडिंग 4 अल्फ़ाबेट्स की करवाई गई है, यानी कि ए, ए की भी साउंड आपको पढ़ाई गई है। नेक्स्ट बी, बी की साउंड भी पढ़ाई गई है। नेक्स्ट सी, सी की साउंड भी बच्चों आपको याद करवाई गई है, सी आफ्टर डी। तो बेटा आपने पेज नंबर 10, 12, 14 एंड 16 बच्चों आपने इन पेजेस को जो है अच्छी तरह इनकी बुक रीडिंग याद करनी है और अल्फ़ाबेट्स की पहचान भी करनी है, साथ-साथ इनको जो है अल्फ़ाबेट्स को रीड आउट भी करना है।